साथ पर मुख मुंत्री को समन भीजा गया आखरी मोका भी दिया गया वह जवाब देने नहीं पोछ इसको किस रूप में देखते हैं देखिए मैं इतना समझता हूं आप जबरदस्ती यदि किसी को बांस कीजिएगा और कानून सरवोच नियाले को भी आप नया कानून जब जब अभी जो कानून बनाए गया हिट रन का और भी जो कानून बनाई तो बहुत गलत है न जी मुद्दा है किसाम मुद्दा है विरुजगारी मुद्दा है महिला सुरक्षा मुद्दा है मजदूर का पलायन रहमागाई मुद्दा परिवार बाद नहीं है जिससे सुरक्षित लगता है वो करते हैं अब यह सब मुद्दा ही गौन है मंदिर के सहारे आयुद्या के सहारे ये जो कतर्नी पार करना चाहते हैं दस साल का पाप दोना चाहते हैं तो राम तो पाप के खिलाब गए थे और राम तो नफरत के खिलाब और ये तो नफरत को बोज़ते हैं तो इसलिए इंडिया गट बंदन इस से देश की स्वभाविक गट बंदन है यह 130 करोर लोगों की आवाज है जो एकोनोमी के रूप से खत्म हो चुकी है मात्र दो ब्यक्ति का एकोनोमी इस हिंदुस्तान में चल दा है एक अधानी जी जो करोना में भी चौर गुना जाद है उन्होंने बेनिफिट लिया और दूसरा अमित साजी की कमपनी राम के भरोसे अब राजनितिक नोटंकी भी मंदिर की राम के भरोसे होगी यह नहीं चलेगा इसलिए इस देश की हिपाजत लोक्तंत्र की मर्यादाओं का समान और संबीधान को बचाने की जिमेदारी यह इंडिया गटबंधन की जिमेदारी है हम तो देश में मोदियों के उपर है जितना मोदी जी लोग लूटते हैं उतना डेली बाठते हैं हम कहां हैं जितना पॉल्टीशियन लूटता है उतना हम डेली बाठते हैं हम गरीब और गरीबी खतम करने का लाइन है पपुया जब का नितीज कुमार जी सर्मान निताना जदियू के हैं नितीजी न समाले नितीजी न जाती जनगना और सरसत प्रतिसत आरक्षन के सुत्रपात हैं चालिस साल के बाद जन नायक वही न होंगें तो सुत्रप जब सर्मान निता जदियू के हैं यह और उन्होंने समाल लिया और आज उनको जिन्होंने एक देश को बचाने के लिए इंदिया गटबंदन जो बनाया उनको संजोजग बना दिया गया तिये पता चल गया ना मीडिया के उन लोगों को जो कीलर हैं यह जो मीडिया के मालिक लोग जो पैसा ले करके कीलिंग करते हैं इंदिया गटबंदन के खिलाप अब आज उठाना और नितिश कुमार के खिलाप प्रपगंड़ा कर रहा तो यह नहीं चलेगा यह तै हो गई चिंता मत करिये और अब यहार से जारकंड और बंगाल से यहीं से बीजेपी की सरकार को रोक दी जाएगी और जारकंड का जो संकट है वो है जो मूल बासी जो आदिवासी जिसको लेके जारकंड का बटवारा हुआ जो हम लोग नहीं चाहते थे एदी हुआ तो आज उसकी आर्थिक और सेक्षनिक समाजिक राजनितिक इस्तिती से बहुत नीचे है तो हमारी जो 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 लोग बंचीत हैं गरीब हैं और जारकंड को जो दुनिया का सबसे ज्यादे जहां सोना है जो दुनिया का सबसे ज्यादे लोहा है स्पात है कोई चीज की कमी नहीं है उसक अधिकारियों के और पुझीपत्यों का इक चारागाव पन के रा गया है पॉल्टीस्यन उद्योग पति पुझीपति अम्माफिया और क्वेश्यन पॉल्टीस्यन आप अधिकारी चार करोर नब्य लाग भोत आया कॉंग्रेश को और चार करोर असी लाग भोट आया बीजेपी को समझें और उसके बाद जो इंडिया गटबंधन के लाइज अलग अलग लड़े उनको आया तीन पॉइंट कुछ आप चिंता ना करिए इंडिया गटबंधन की आप सीद सेरिंग होने दीजिए और चुना होने दीजिए आपको पता चलेगा उगर बीजेपी को बोलिए ना बिरा गटबंदर के चुनाअलने अकाद है कि एक बार अकेले चुनाअलने आप बहुत के लिए अगर आप सक्षा में नहीं आए इंदिया गटबंधन को ममता जी चाहे हो अर्विन जी सब लोग को अपनी राग छोर के सीट सेरिंग पर ध्यान दे के जो जहां चुनो जीते उन्हीं को टिकर देना चाहिए अपनों को टिकर देने में ये बिधान सबा का चुनो नहीं है संबिधान लोकतंत्र और देश बचाना है तो अपने अहंकार को त्याग नहीं है तो अपने अहंकार को त्याग नहीं है जितना बीजेपी बीजेपी में उथल पुथल नहीं है यहां सरकार और स्थिर की इस्तितिम बन चुकी है यहां बेफिकिए पॉलिटिकल जो आज क्रैसिस है वो देश में सिर्पिया ही नहीं है और यहां पर